देखिए बात होगी different types of AC circuit. Alternating current, एक मिनट बस हो गया, फिर दोबारा फिर फोन आएगा कि साहब दोबारा समझा दीजिए। Alternating Current जब किसी सर्किट में फ्लो होती है तो हम जानते हैं कि करंट का वेरिएशन चेंज होता रहता है ना, मैग्नीट्यूड चेंज होता रहता है। और करंट फ्लो कैसे होती है? वोल्टेज अप्लाई करने पर। तो किसी रेजिस्टेंस वाले सर्किट में, किसी Inductor वाले सर्किट में और किसी Capacitor वाले सर्किट में जब करंट फ्लो होती है तो वोल्टेज और करंट के बीच में कितना वेरिएशन होता है, इसी के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहला हम बात करेंगे सर्किट कंटेनिंग रेजिस्टेंस ओनली। ठीक है, इसमें एक सर्किट डायग्राम बनेगा, एक फेजर डायग्राम बनेगा और एक वेव डायग्राम बनेगा, या ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी कहते हैं। और इसमें V और I के बीच में हम एक फेज डिफरेंस निकालेंगे। क्योंकि अप्लाई क्या करना पड़ता है? करंट। करंट अप्लाई करके वोल्टेज सेट करते हो, वोल्टेज अप्लाई करके करंट सेट करते हो ना, तो फिक्स किसको रखेंगे? वोल्टेज को। और आगे पीछे किसको चेक करेंगे हम? करंट को। तो हमने कहा suppose a resistance R is there, there is a resistance R and it is connected, the ध्यान से समझिएगा, and alternating source V is equal to V is equal to V naught sine omega t। ये V क्या है? इंस्टेंटेनियस वोल्टेज है। भाई V किस पर डिपेंड करता है? T पर। T को आपने 5 रखा, V की वैल्यू मिल गई उस 5 सेकेंड के ऊपर। T को आपने 5.1 रखा तो V की वैल्यू मिल गई 5.1 सेकेंड पे। तो यानी कि अलग-अलग टाइम पे V की वैल्यू चेंज हो रही है ना, इसका मतलब ये इंस्टेंटेनियस वोल्टेज है। अब इसमें एक इंस्टेंटेनियस करंट I flow हो रही है। ये I क्या है? Instantaneous current I is flowing. बेहतर है आप ग्राफ में दिखाएंगे नहीं, ठीक है। तो अब हम V और I के बीच में ग्राफ खींचते हैं। दो तरीके से आप समझ सकते हैं। आप चाहो तो किरचॉफ से लगा दो तब भी आ हो जाएगा, और डायरेक्ट कर दो तब भी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ जब इधर जाओगे तो देखिए इसमें चाहो तो इसके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? V, तो V बराबर I R, या किरचॉफ लगा दो। ये सर्किट दिख रहा है आपको? दिख रहा है ना? यहाँ कौन मिला? करंट I है, रेजिस्टेंस R है, पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा? I R plus या minus? Minus I R, minus I R. आगे बढ़े, ये क्या मिला? प्लस का V is equal to zero, तो V बराबर क्या हो जाएगा? I R. ये लिखो चाहे डायरेक्ट लिख दो आप, V बराबर I R, मतलब किरचॉफ्स लॉ भी आप लगा सकते हैं। आपको याद होगा जब किरचॉफ्स लॉ पढ़ाया गया था तो हमने कहा था इसमें Inductor भी लग सकता है, Capacitor भी लग सकता है, रेजिस्टेंस भी लग सकता है, बैटरी भी लग सकती है। तो हमने वहाँ रेजिस्टेंस और बैटरी लगाई थी, आज हम दोनों लगा देंगे, Capacitor भी लगा देंगे और वो भी, तो समझ में भी आ जाएगा, और अगर कंपटीशन में आता है तो लगा भी सकते हैं। तो V बराबर क्या हो जाएगा? V naught sine omega t is equal to I R. हमको निकालना क्या है?
वोल्टेज अप्लाई करने पर हमको करंट निकालनी है, तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, I is equal to V naught upon R into sine omega T. अब देखिए ये क्या है, करंट है ना, ये करंट की वैल्यू है ना। और दूसरी तरीके से समझिएगा, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है भाई, जो आई है किस पर डिपेंड कर रही है, ओमेगा टी पे, ठीक है। इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, वन। जब ये मैक्सिमम वन होगा तो आई की वैल्यू क्या मिलेगी आपको, तो that will be maximum I. तो ये आई मैक्स है ना, तो यानी कि ये क्या है, I is equal to I naught sine omega T. तो ये करंट मिल गई आपको। ओमेगा टी क्या रिप्रेजेंट करता है, फेज एंगल। ओमेगा टी क्या रिप्रेजेंट करता है, फेज एंगल। तो अगर मैं कहूं कि what is the phase angle of V, omega T, what is the phase angle of I, omega T. तो अगर हम कहें phase difference between V and I zero, तो आप लिखेंगे कि phase difference, phase difference between V and I is zero. इसका मतलब क्या होता है कि दोनों सेम फेज में होते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात, नहीं आ गई है? जिन्होंने नोट नहीं किया वो नोट कर लें, एक बार नोट है वो ना नोट करें। तो आपने क्या शो किया कि आर सर्किट में वोल्टेज और करंट के बीच में सेम फेज होता है। अब क्या दिखाना पड़ेगा, इसका फेजर डायग्राम चाहिए। क्या चाहिए, phasor diagram, phasor diagram, phasor diagram. अब इस, इस तरीके से फेजर डायग्राम आपको याद भी हो जाएगा और आप समझ भी जाओगे, अलग से पढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमने बताया था आपको, अब हम समझा देते हैं, ज़्यादा नहीं समझाते हैं, कि ये एक लाइन खींच दो और ये वी नॉट रिप्रेजेंट कर दो। ये क्या है, ये वी नॉट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। आपको याद होगा कि जब आप, अ, सर्कुलर पाथ में मोशन पढ़ रहे थे एलेवेंथ क्लास में एस एच एम में, तो कोई पार्टिकल यहाँ चलना शुरू करता था ना, तो यहाँ जब चलता था तो ये डिस्प्लेसमेंट होता था वाई, और जब पार्टिकल यहाँ से घूमता घूमता यहाँ पहुँच जाता था तो ये पूरा डिस्प्लेसमेंट ये हो जाता था ना। और जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट उसको क्या कहते हैं, एम्पलीट्यूड। इसकी वैल्यू क्या थी, ए, और ये वैल्यू भी तो ए है, तो इसको भी तो हम एम्पलीट्यूड कह सकते हैं, मतलब मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डिस्प्लेसमेंट। यहाँ मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वी है तो वो क्या है, वी नॉट है, ठीक है। अच्छा, ये वी नॉट हो गया, और ये, ये आपकी इनिशियल लाइन थी, कितने एंगल से ये घूमा, ओमेगा टी, तो ये आपका फेज एंगल हो गया ओमेगा टी, ठीक है। अब ज़रा बढ़िया सी बात देखिएगा, आपने प्रोजेक्शन पढ़ा है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये प्रोजेक्शन कितना होगा, V naught sine cos omega T, और ये वाला क्या होगा, ये क्या होगा? V naught sine omega T. और V naught sine omega T क्या है? वी है ना, और वी क्या होता है? इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ये इंस्टेंटेनियस वोल्टेज इसीलिए कहलाता है। ये हो गया पूरा इंस्टेंटेनियस वोल्टेज। समझ में बात नहीं आई? अब करंट किधर चलनी है? करंट को इसी लाइन में चलना है, तो करंट को इधर ही दिखा दीजिए, लेकिन थोड़ा सा छोटा दिखा दीजिएगा। और ये क्या हो जाएगा? इंस्टेंटेनियस करंट आई हो जाएगा। क्यों, समझ में आ गया? उसका प्रोजेक्शन होता है अब, लेकिन जनरली बता दिया जाता है ऐसे होता है। इसको हम कहते हैं फेजर डायग्राम, ठीक है। लेकिन जब हम मिक्सिंग सर्किट बताएंगे तो हम कहेंगे ये वी है और इसी के साथ ये आई है, ये ऐसे बना देंगे बस। जब मिक्स करेंगे ना आर और एल और सबको, तो ये, ये वाला डायग्राम हमको कंफ्यूज करेगा, तो ये हम बनाएंगे। ये भी फेजर डायग्राम समझो, सस्ता वाला फेजर डायग्राम, ठीक है, नोट करिए। अब इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, वेव डायग्राम कैसे बनता है, तो ये साइनसॉइडल वेव है ना, साइन का ग्राफ आपने सीखा है, आपको कैसे सीखा है कि आप पहले क्या करो, पहले तो ऐसा करो कि ये तो इनिशियल लाइन है, टाइम को रिप्रेजेंट करती है। अब v की जो मैक्सिमम वैल्यू है उसके लिए आप अपने उसके लिए इसको इसकी बाउंड्री सेट कर लो। ये v की मैक्सिमम वैल्यू है, ये v की मिनिमम वैल्यू है, मैक्सिमम है अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये आपका वेव ऐसे होगा। ये क्या रिप्रेजेंट करेगा? V not. अब सेम फेज का मतलब क्या होता है? आई और v same phase का मतलब जहां v maximum, जहां v maximum वहां I maximum, जहां v minimum वहां I minimum, ठीक है। तो इसी के साथ उसको बना दो, ठीक है। तो ये आपका I हो जाएगा और ये क्या रिप्रेजेंट करेगा? नीचे आई नॉट. तो ये आपका फेज वेव डायग्राम भी कहलाते हैं या इसको हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, ठीक है। अब अगर किसी सर्किट में Inductor लगा हो, कोई कॉइल लगी हो और उसमें Alternating Current हम फ्लो कर रहे हो, तो Inductor का बिहेवियर क्या होता है समझिएगा। देखिए हमने कहा सपोज ये एक Inductor है, यानी एक कॉइल है। एल क्यों लिखा गया? Inductor का नाम क्या एल है? लल्लू लाल है क्या? क्यों लिखा गया? सेल्फ इंडक्शन की वजह से, क्योंकि जब करंट फ्लो होती है तो इसमें एक सेल्फ इंडक्शन होता है, ठीक है। तो ये आपका ये Inductor एल एक अल्टरनेटिंग सोर्स V बराबर V naught sine omega T से होता है। अब देखिए इसमें इंस्टेंटेनियस करंट कितनी है? <clears throat> आई है। जैसे अच्छा करंट इंस्टेंटेनियस है तो करंट चेंज होगी ना, फिर चेंज होगी मतलब बढ़ेगी या घटे, कुछ भी होगा। जब किसी कॉइल में करंट फ्लो होती है तो क्या होता है?
उसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है, वो मैग्नेटिक लाइंस दूसरे कॉइल से पास होता है। अब because current is, magnetic field is due to current और करंट इज चेंजिंग, तो मैग्नेटिक फील्ड इज आल्सो, तो ये क्या करेगा, इसको अपोज करेगा, यानी कि ये करंट ऐसे फ्लो होने की वजह से अपोजिट इंड्यूस्ड करंट फ्लो कराने की कोशिश करेगा, इंड्यूस्ड आई नहीं करेगा। तो अगर हम, मैं किरचॉफ की बात करूं क्योंकि हमने किरचॉफ में बताया था कि ये भी यूज हो सकता है, यानी कि इधर करंट बनाने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा, या मैं मान लूँ एक बैटरी की तरह काम कर रहा है, करंट कैसे फ्लो कराएंगे, बैटरी तो कराती है फ्लो, तो अगर ये बैटरी की तरह ऐसे फ्लो कराएगा तो बैटरी कुछ ऐसी होगी ना, ये पॉजिटिव या नेगेटिव अपने मन में मान रहे हैं हम, तो इसमें एक इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट होता है।
उल्टा बना दिया।
क्या बता रहे हो,
वो वाला टर्मिनल बड़ा होगा जब करंट
माँ खोपड़ी हुआ है, मतलब अगर ये, ये टर्मिनल बड़ा होगा तो करंट ऐसे फ्लो होगी,
पॉजिटिव नहीं सही।
मतलब तुम ला-, तुम्हें लंबे ज़्यादा हो तो तुम्हें ही सही बताइए, अरे कभी छोटा आदमी सही बता, बताता है, हैं? छोटे हैं तो क्या हुआ, छोटे मतलब हाइट में, तो ये बनाइएगा नहीं बैटरी, नहीं एग्जाम में पूछेगा बैटरी कहाँ से बना दी है इसने। एक्चुअली ये, ये जो बैटरी हम बना रहे हैं ना, ये इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ है, वो बैटरी की तरह बिहेव कर रहा है केवल, ठीक है। तो अगर इसमें हम किरचॉफ्स लॉ लगा दें तो इधर गए, इधर गए, बैटरी के कौन से टर्मिनल तरफ जा रहे हैं, कितना ईएमएफ इसका है, ये है ना minus L D I by D T, और इधर गए तो प्लस का वी बराबर ज़ीरो, तो वी बराबर क्या हो जाएगा, L D I by D T. अब हमको निकालना क्या है यहाँ पर, करंट, तो करंट निकालने के लिए क्या करेंगे, D I is equal to D T इधर ले आओ, तो V upon L D T. अब क्या करेंगे, integrating both the side, integrating both the side, अच्छा वी का मान भी तो रख दो, integral D I is equal to integral V की वैल्यू क्या है, V naught sine omega T upon L D T, ठीक है। डायग्राम बना लीजिए, इसको रब करेंगे, इसको जब इंटीग्रेट करेंगे तो डी आई बराबर क्या होता है, आई, और इसका क्या होगा, V naught upon L sine omega T का इंटीग्रल क्या होता है, minus cos omega T upon omega, minus cos omega T upon omega. यहाँ पर कोई कांस्टेंट प्लस नहीं किया जाता है, क्यों? क्योंकि हमको इंस्टेंटेनियस करंट निकालनी है, क्षणिक करंट निकालनी है, टोटल वैल्यू नहीं निकालनी है। इसका मतलब जो आप कौन, जो इंटीग्रल में प्लस सी आपको सिखाया जाता है ना, क्या बताया जाता है कि साइन एक्स प्लस सी का डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स होता है, इसलिए कॉस एक्स का integral sine x plus C होगा। तो चाहे, तो चाहे वो इंस्टेंटेनियस हो चाहे जो हो, प्लस सी करना उसका रूल होना चाहिए। यहाँ जोड़ा गया, इसका मतलब क्या होता है, हमने कहा था इंटीग्रल का मतलब होता है सम ऑफ द एरिया।
कितना सम, उसकी कोई लिमिट नहीं है। जब लिमिट नहीं है तो हम प्लस सी कर देते हैं, हम मान लेते हैं कि पूरा एरिया उस सी में भरा हुआ है, और जब एक लिमिट निर्धारित कर देते हैं तो हम प्लस सी नहीं करते। अगर प्लस सी जोड़ना नियम होता तो साइन एक्स का integral minus cos x plus c ही होता, लिमिट रखने के बाद भले सी कैंसिल हो जाए। नहीं समझे? तो मेन नियम ये है, इस वजह से कांस्टेंट प्लस किया था, इसलिए यहाँ प्लस नहीं किया गया, क्योंकि हमको पूरी एरिया नहीं निकालनी, पूरी करंट नहीं नहीं निकालनी, एक क्षणिक करंट निकालनी है, ठीक है। तो I is equal to क्या हो जाएगा, V naught upon omega L minus cos omega T. अब आपको देखना है कि करंट वोल्टेज के साथ फेज कम ज़्यादा कितना है, तो अब मजबूरी यहाँ पर एंगल क्या है, साइन, तो उसको भी साइन की तरह ट्रीट कराएँगे। तो हमने बताया था कि आप क्या करेंगे, minus V naught upon omega L, इसको क्या लिखेंगे, साइन 90 माइनस ओमेगा टी। अब फिर एक दिक्कत आ रही है, यहाँ ओमेगा टी पॉजिटिव है, वहाँ ओमेगा टी नेगेटिव है, तो कंपेयर नहीं हो पा रहा है, तो हमने यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया। जब माइनस कॉमन लिया तो ये क्या बन गया है, omega t minus pi by two, और sine minus theta is equal to minus sine theta, ये साइन क्या हो जाएगा, प्लस, यानी ये आ जाएगा V naught upon omega L sine pi by two minus omega T. ये करंट आ गई ना। What is the maximum value of sine, 1। अच्छा हाँ, वो मैं जानबूझ के लिख रहा था कि आप लोग ध्यान से देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, वो तो देख ही रहे हैं। Omega t minus pi by two, ठीक है। साइन की मैक्सिमम वैल्यू 1, तो आई की मैक्सिमम वैल्यू ये, यानी ये it is what, it is I naught, तो I is equal to I naught sine omega t minus pi by two. What is the phase angle of voltage, omega t. Phase angle of this omega t minus pi by two, minus है ना पीछे, यानी दोनों में डिफरेंस कितना है, तो फेज डिफरेंस जो आपका आ रहा है, phase difference between V and I कितना आ रहा है, पाई बाई टू पीछे, यानी करंट क्या होती, pi by two angle lag करती है, लैग बिहाइंड, पीछे चलती है, ठीक है। नोट करिए इसको। तो आपने क्या देखा कि जो करंट है वो वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे चलती है। अभी हम बता, बता रहे थे कि आपने क्या किया, वोल्टेज अप्लाई किया, आपने क्या किया, यानी वोल्टेज अप्लाई हो गया। वोल्टेज का काम क्या था कि जितने भी उसके इलेक्ट्रॉन हैं उनको कहे कि तुम चलो काम करो, लौट के आओ तो खाना देवे, चलो जाओ, यानी इलेक्ट्रॉन चलने शुरू हो गए। इलेक्ट्रॉन चलने शुरू हो गए मतलब करंट फ्लो होना शुरू हो जाना चाहिए था। रास्ते में कौन मिली, कॉयल। उन्होंने कहा नो, मैं कोई भी प्रकार का चेंज बर्दाश्त नहीं करूंगी, वहीं बैठो। कहीं वोल्टेज ने भेजा है चाची हमको जाने दो, भेजा होगा वोल्टेज ने, वहीं बैठो। अब चाची जाने नहीं दे रही हैं। चाची बोले तो यानी वोल्टेज अप्लाई है लेकिन इलेक्ट्रॉन मूवमेंट करने से वो कॉइल रोक रही है, यानी करंट को फ्लो होने से रोक रही है। मतलब क्या हुआ, करंट बाद में चलेगी ना। तो फिजिक्स की भाषा में सिद्ध हो गया कि करंट हमेशा पीछे चलती है। कितना होती वो मैथमेटिकली हमने प्रूफ कर लिया। अब हम इसका फेजर डायग्राम बनाते हैं। फेजर डायग्राम, अब ये ना लिख देना Inductor का नाम चाची है, <laughs> सर ने बताया था, नहीं मतलब ये केवल समझाने के लिए आपको है। देखो क्या तरीका होता है, ये हमने क्या कहा इसको, ये, ये ई नॉट है, अरे वो we not लिखिएगा चूंकि we not माना गया है, ठीक है। ये कितने एंगल से घुमा है, ओमेगा टी, और ये आपका इंस्टेंटेनियस वोल्टेज होता है वी, ठीक है। ये दिखाने का मतलब ही ये वैल्यू we होती है। अगर आप कोऑर्डिनेट एक्सिस में यहाँ टू लिख देते हैं तो अंडरस्टूड है यहाँ से लेकर के यहाँ तक की वैल्यू टू है। करंट इससे 90 डिग्री पीछे चल रही है, तो यानी इससे पीछे की ओर आप करंट को ऐसे शो कर दीजिए और थोड़ा उसका डंडी क्या कर दीजिए, छोटी बना दीजिए, केवल उसको थोड़ा सा छोटा दिखाने के लिए। और ये आपकी इंस्टेंटेनियस करंट हो गई। एंगल कितना है, 90 डिग्री। तभी ये वाला एंगल कितना आया था, 90 माइनस ओमेगा टी किया था ना आपने, किया था 90 माइनस ओमेगा टी। तो ये आपका फेजर डायग्राम है, नोट करिए। अच्छा, अब ऐसे कैसे दिखाएंगे, पहले आपने किसको अप्लाई किया है, वोल्टेज को, तो आप वोल्टेज को ऐसे दिखा दीजिए और करंट को 90 डिग्री पीछे दिखा दीजिएगा, ठीक है। ये फेजर डायग्राम सस्ता वाला है जो मिक्सिंग सर्किट में बनाया जाएगा, ठीक है, नोट करिए। अब इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, तो अभी हमने जो आई नॉट बताया था वो क्या था, V naught upon omega L बताया था ना। V naught divided by what gives you current, voltage divided by what gives you current, resistance. तो ये रेजिस्टेंस है, इसको हमने एक्स एल मान रखा है, ठीक है। इसका रेजिस्टेंस हमने बताया था करने का तरीका दूसरा होता है कि ये रिएक्टेंस होता है, इसको कहते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस, ये रिएक्ट करता है, ठीक है। यानी कि आप कह दिया गया इन इलेक्ट्रॉनों को जाने दीजिए, आपको इनको जाने का काम करना, बोले ठीक है जाने का काम करना, बैठो थोड़ी देर बाद बता दें, वहीं बैठे रहो, नहीं जाने देंगे, ठीक है। और जब ज़्यादा आंख दिखाई जाएगी तो जाने दे देंगे, लेकिन पहले इसको रिएक्ट करेगा। ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, टू पाई एफ एल। <coughs> क्या देखा आपने, अगर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी तो Inductor में उतना ही ज़्यादा रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस ही तो कहेंगे ना, है तो रेजिस्टेंस ही, मतलब करंट को फ्लो करने में जो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करे, रुकावट क्रिएट करे, वो ज़्यादा होगा। तो अगर ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है तो उसका एक्सेल ज़्यादा होगा, यानी रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। और अगर हम यहाँ पर एक DC, if in the case of DC, in the case of DC source, अगर डीसी सोर्स होता तो आप जानते हैं कि डीसी सोर्स एक डायरेक्शन में करंट फ्लो कराती है, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, जीरो, तो वहाँ पर एक्सएल क्या हो जाएगा, जीरो, यानी ये एक सिंपल वायर की तरह काम करेगा। क्यों? क्योंकि करंट चेंज होती है तब ये ज़्यादा, ठीक है। जैसे आप ज़्यादा उड़ो, कहें ज़्यादा उड़ो नहीं, आप औकात में रहिए, आप काम करिए जाकर के, ज़्यादा उड़ोगे तो हम देख लेंगे, ऐसा बोलते नहीं है। तो है
डीसी सर्किट में इसका कोई काम ही नहीं।
क्या हो गया?
डीसी सर्किट में इसका कोई काम ही नहीं।
इसलिए बताया गया कि डीसी में ये एक सिंपल वायर तरह काम करेगी, ठीक है। तो ये आपका इंडक्टिव रिएक्टेंस हो गया।
यूनिफॉर्म मैग्नेटिक।
इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन तो देखा नहीं, देखो इधर ग्राफिकल बोले तो वेव डायग्राम, ये टाइम के साथ साथ चेंज करना है, ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज है, ये इन द नेगेटिव डायरेक्शन है, और ये वोल्टेज आपने यहाँ से दिखाया क्योंकि आपने अप्लाई ही किया है वी बराबर V naught sine omega T, ठीक है। इधर भाई साहब अब देखिए, जब वोल्टेज जीरो, यहाँ पर जीरो टाइम लिया है इसमें, यहाँ जीरो टाइम, यहाँ पर टी टाइम, यहाँ पर टी बाई टू टाइम। जब जीरो होगा तो करंट नेगेटिव हो जाएगी, जब मैक्सिमम होगा तो करंट जीरो हो जाएगी। तो जब ये जीरो होगा तब करंट यहाँ कहीं मैक्सिमम होगी जाकर के, ये मैक्सिमम होगा तो यहाँ करंट जीरो हो जाएगी, तो ऐसे करंट यहाँ चलेगी, ठीक है, ये करंट चलेगी भाई। जब वोल्टेज मैक्सिमम तो करंट जीरो, जब वोल्टेज जीरो तो करंट मैक्सिमम, लेकिन पीछे ये पहले मैक्सिमम हो चुका है, ठीक है। तो ये आपका ये वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये करंट को, इसको कहते हैं वेव डायग्राम, या वेव डायग्राम भी कहते हैं, या इसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। <clears throat> ये आपका हो गया। अच्छा, फेजर डायग्राम में आप ऐसे दिखा चुके थे ना, वी और आई कैसे दिखाएंगे, नोट करिए। अब हमने कहा A.C. सर्किट में हमने किसको लगा दिया, एक Capacitor लगा दिया, ठीक है। तो हमने कहा एक Capacitor है, ये Capacitor है, और ये Capacitor एक A.C. सोर्स से जुड़ा हुआ है। A.C. Source V is equal to V naught sine omega T, ठीक है। क्या होगा, यहाँ पर चार्ज इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। चार्ज एक बार इधर पॉजिटिव होगा, एक बार इधर निगेटिव हो जाएगा, थोड़ी देर बाद ये निगेटिव ये पॉजिटिव हो जाएगा, ऐसे तो आएगा ना। तो यानी कि यहाँ पर अगर हम मान लें, अच्छा ये कितना वोल्टेज तक चार्ज होगा, जितना आप वोल्टेज अप्लाई करोगे अल्टीमेटली चार्ज तो उतना ही होगा। और जब इतना एकदम से वोल्टेज चार्ज हो जाएगा उसमें, ये इलेक्ट्रॉन एकदम से झोरा भर जा करके इकट्ठा हो जाएंगे, धीरे धीरे इकट्ठा होंगे ना, नहीं समझे। और जब इकट्ठा हो जाएंगे पूरे, मतलब अगर 500 इलेक्ट्रॉन भेजना है तो 500 यहाँ इकट्ठा हो जाएंगे, पॉजिटिव 500 वहाँ निगेटिव, मतलब वहाँ निगेटिव मतलब इधर के इलेक्ट्रॉन 500 जाके वहाँ चिपक जाएंगे, जाकर के वहाँ चले जाएंगे, और यहाँ 500 पॉजिटिव अपने आप क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है। और फिर कितना वोल्टेज शो करेगा, वी, वी से करेगा ना, लेकिन कब करेगा?
C into
जब पूरे के पूरे 500 इलेक्ट्रॉन इसके वहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे ना, तो एक एक करके इलेक्ट्रॉन जाएगा, तो धीरे धीरे जाएगा, तो आपको क्या लगेगा करंट फ्लो हो रही है, लेकिन वोल्टेज वो शो नहीं कर रहा है। वोल्टेज कब शो करेगा? जब पूरे इलेक्ट्रॉन वहाँ, यानी करंट फ्लो होने लगती है, लेकिन वोल्टेज आपको थोड़ा देर बाद प्रोजेक्ट होता है, चेंज होता रहता ना। समझ में बात नहीं आई? तो यानी फिजिक्स की भाषा में तो समझ में आ गया कि करंट फ्लो हो रही, वोल्टेज बाद में प्रोजेक्ट हो रहा है, लेकिन मैथ की भाषा में क्या होगा? आपने अप्लाई क्या किया, V बराबर V naught sine omega T. अब यहाँ वोल्टेज कितना क्रिएट हुआ? इतना ही होगा ना। अगर इसमें चार्ज Q मान लेते हैं, इसमें प्लस Q आपने दिया है और इसका कैपेसिटेंस C है, तो वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है?
U by C.
Q by C. तो Q by C is equal to कितना होगा? यही वोल्टेज होगा ना जितना आप अप्लाई कर रहे हो, V naught sine, यानी ये, ये Q क्या है? ये Q वही है जो पूरा का पूरा चार्ज वहां पर इकट्ठा हुआ है, पूरा का पूरा चार्ज धीरे धीरे करके, लेकिन पूरा चार्ज इकट्ठा हुआ है। तो Q बराबर क्या हो जाएगा? C V naught sine omega T. आप तो करंट चाहिए, और करंट क्या होती है? Rate of flow of charge. तो जब I निकालेंगे तो I क्या होगा? D Q by D T. अब आप कहेंगे Q by T क्यों नहीं लिखना है भाई? मजबूरी ये है कि ये इंस्टेंटेनियस करंट है, इंस्टेंटेनियस करंट, और ये वेरी करेगी, टाइम के साथ साथ चेंज होगी जाकर के ना। तो जब इसको t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो क्या आएगा? C V naught omega cos omega T. अब I तो आ गया, ये भी आ गया, लेकिन एंगल ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन क्या आ गया? कॉस, और v के साथ क्या है? साइन, तो गड़बड़ है, इसको चेंज करना पड़ेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा? सी वी नॉट ओमेगा, इसको लिखेंगे sine omega T plus pi by two. नहीं, मगर माइनस आप लिख दोगे ना, तो जब माइनस कॉमन लोगे तो माइनस बाहर आ जाएगा, तो हमको यही लिखना पड़ेगा ना प्लस। भाई आप कहेंगे आप pi by two minus omega T करो, तो आपको ओमेगा टी जब पॉजिटिव करोगे, अगर आपने यहाँ लिख दिया pi by two minus omega T, तो हम जानते हैं साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, लेकिन यहाँ ओमेगा टी पॉजिटिव है, तो इसको पॉजिटिव करने के लिए नेगेटिव कॉमन लेना पड़ेगा। जब माइनस कॉमन ले लोगे बाहर साइन के बाहर, तो यहाँ प्लस ये माइनस, यहाँ साइन लगा है तो साइन माइनस थीटा हो जाएगा ना, तो बाहर माइनस आ जाएगा और बाहर माइनस है नहीं, तो उस माइनस को एडजस्ट नहीं कर सकते ना। समझ में बात आ रही नहीं आ रही है मैडम जी? हाँ, तो इसीलिए हम यहाँ पर ये नहीं लिखेंगे, और किताब में नहीं लिखा तो क्या लिखें, हम पहले इस किताब से देख लेते हैं क्या होना चाहिए, वही लिखते हैं। लेकिन आप लॉजिक फिट करेंगे ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो करंट आ गई ना, अभी इसको सेट नहीं कर रहे हैं, जानबूझ ऐसे लिखे हुए हैं।
आई इंस्टेंटेनियस करंट है, डिपेंड्स अपॉन टाइम, यानी डिपेंड्स अपॉन दिस एंगल, और maximum value of current, this value is what, तो maximum value of current is what, this, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं I is equal to I naught sine omega t plus pi by two, ये लिख सकते हैं ना। तो ये ध्यान रखिएगा, इसको आपने आई नॉट लिखा है, इसके बारे में बात, बात करेंगे। तो आप what is the phase angle of voltage, omega t, phase angle of current omega t plus 90, यानी कि करंट 90 डिग्री लीड कर रही है। तो आप लिखेंगे in the C circuit current leads the voltage by pi by two. Note करिए। अब जरा इसका फेजर डायग्राम देख लेते हैं। फेजर डायग्राम क्या होता है, देखिए पहले किसको शो करेंगे आप, वी नॉट को शो कर दिया, तो ये आपका इंस्टेंटेनियस वोल्टेज हो जाएगा। अब करंट ये ओमेगा टी है ना, ओमेगा टी है, करंट इससे 90 डिग्री आगे, तो इससे 90 बनाते हुए करंट दिखा दीजिए ऐसे, ये है आई नॉट और ये आपका इंस्टेंटेनियस करंट हो जाएगा। ये एंगल कितना हो जाएगा, पाई बाई टू, ठीक है। दूसरी तरीके से आप ये वी दिखाएंगे और करंट को आप 90 डिग्री ऊपर दिखा देंगे, ठीक है। तो ये आपका फेजर डायग्राम महंगा वाला, ये फेजर डायग्राम सस्ता वाला। जा अब आगे काम सस्ते वाला आएगा, हाँ महंगा वाला तो एक बार कपड़ा पहन गंदा हो जाएगा, और सस्ता वाला कहन कोई बात नहीं, 200 रुपया का है, 3-4 दिन पहनो फिर चेंज कर लेना, तो ये सस्ता वाला ही काम देगा। नोट करिए। अब इसका वेव डायग्राम कैसे बनाया जाए, वेव डायग्राम, वेव डायग्राम बोले तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। देखिए ये टी या सिंह साहब की भाषा में ओमेगा टी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं। ये मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज हमने दिखा दी, एक बाउंड्री सेट कर लोगे तो वेव डायग्राम थोड़ा ठीक बनेगा, वैसे मेरा उसे ठीक बनता नहीं है। ये आपका वोल्टेज आपने दिखा दिया, ठीक है, ये आपका वी नॉट। अब देखिए जब वोल्टेज जीरो है तो करंट मैक्सिमम है, करंट आगे चल रही है ना, तो जब वोल्टेज जीरो तो करंट यहाँ कहीं है, तो ये करंट ऐसे चलेगी, नहीं समझे? Voltage zero current maximum, voltage maximum current zero, तो करंट बाद में जीरो हुई है ना, तो ये करंट को रिप्रेजेंट करती है, ये आई नॉट हो जाएगा, तो ये आपका वेव डायग्राम हो गया। अब देखिए इसका भी रेजिस्टेंस रिएक्टेंस तरह होता है, ये क्या करता है, चार्ज होता है, ठीक है। जब पूरा चार्ज, हमने करंट फ्लो कराई, ठीक है, और ये वोल्टेज शो नहीं कर रहा है, हम करंट फ्लो तो कराएं, वोल्टेज शो करो ना, बोले रुक जाओ और इधर आओ और इधर आओ, टाइम लैग करता है। जब पूरा अपने बैटरी फुल कर लेगा, बोले अब हम दिखा रहे हैं, तो ये करंट फ्लो करने में दिक्कत क्रिएट करता है, ठीक है। तो वो दिक्कत, दिक्कत का नाम क्या है, रिएक्टेंस। ये क्यों बेखबर कर रहा है, पेन रखना हो तो किसी उस पर रखिए। और इसको हम लिखेंगे एक्स सी। कैसे निकालेंगे? अभी हम आई नॉट को क्या लिखे थे, किसको आई नॉट माने थे? आई नॉट किसको माने थे? हैं, वी नॉट। तो वी नॉट ओमेगा सी, अगर ओमेगा सी को हटाएँ तो ये ऐसे आएगा ना, voltage divided by resistance gives you current, तो यही तो रेजिस्टेंस है ना। तो ये X C is equal to क्या हो जाएगा, वन अपान ओमेगा सी या one upon two pi F C. Frequency जितनी ज़्यादा एक्स सी उतना ही कम, यानी कि ये क्या आपने देखा, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा करेंगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, यानी करंट आसानी से उसमें फ्लो हो सकती है। अगर हम इन डीसी के मान दें, इन डीसी सर्किट, डीसी, तो उसमें एफ क्या हो जाता है, ज़ीरो, उसमें एक्स सी क्या हो जाता है, इन्फिनिटी। यानी कि जो आपका, अ, Capacitor है वो डीसी करंट को अलाउ नहीं करता। अजीब नहीं लगता है? डीसी तो आपने जोड़ा था, डीसी जोड़ा नहीं था, डीसी चार्ज करने के लिए कुल जोड़ा था। एक प्लेट हमेशा पॉजिटिव हो गई, एक प्लेट हमेशा नेगेटिव हो गई। डीसी में आप क्या करते थे, ये Capacitor होता था और आप ये डीसी, ये डीसी आप जोड़ते थे, तो ये क्या होता था, ये हमेशा पॉजिटिव रहता था, ये हमेशा नेगेटिव रहता था। करंट फ्लो होगी नहीं फ्लो होगी, काम खत्म। ये करंट फ्लो होने का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन का रोटेशन। या देखो दो प्रकार से इलेक्ट्रॉन रोटेट होने चाहिए, या तो ऐसे चलते रहें या ऐसे चलें, ऐसे चलें, ये भी काम चलता है।
अच्छा, खाली डीसी Capacitor सर्किट एग्जिस्ट नहीं करता,
डीसी इसको चार्ज करने के लिए होता है, ये करंट फ्लो नहीं कराता, एसी को अलाउ करता है, नहीं एग्जिस्ट नहीं करता।
मतलब एग्जिस्ट नहीं करता ना सर,
मतलब क्या होता है,
करंट नहीं फ्लो रहा सर्किट।
अरे तो किसी और चीज़ में काम में आता है, ये चार्ज को स्टोर करने काम आता है। एग्जिस्ट करने मतलब होता है इसे जोड़ा नहीं जा सकता, जोड़ सकते हैं लेकिन चार्ज करने के लिए, चार्ज इसको फ्लो हो जाएगा। एसी को अलाउ करता है। अब अजीब नहीं लगता है एसी को ऐसे अलाउ करता है, बीच में गैप होता है, वो बाद में पढ़ाया जाएगा। उसके अंदर एक डिस्प्लेसमेंट करंट फ्लो होती है, मतलब in the place of this जो, जो एक्चुअली करंट है उस एक और टाइप की करंट वहाँ फ्लो होती है, तो बाद में बात की जाएगी। तो होता क्या है कि एक बार वो पॉजिटिव, एक बार ये पॉजिटिव, इस प्रकार से करंट फ्लो होना शुरू हो जाती है। तो एसी को अलाउ करता है, डीसी को अलाउ नहीं करता, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके एल, सी और आर सर्किट हो गए। इन सबके circuit diagram, phasor diagram, wave diagram, resistance, V और आई के बीच में फेजर डायग्राम मतलब फेज डिफरेंस, ये पढ़ा। अब हम इसमें मिक्स करना शुरू करेंगे, तो मिक्स करने में ये प्रूफ नहीं करना पड़ेगा, मिक्स करने में अपने आप ये, ये यूज हो जाएँगे, ठीक है। इसको पढ़ के आइएगा थोड़ा सा, ठीक है, फाइनली पढ़ लेना।